नमस्कार, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS में। मेरा नाम वसु कटारा है, your faculty of economics in StudyIQ IAS. Today we are going to study banking chapter 1। हमने पिछली क्लास में आरबीआई और आरबीआई के अलग-अलग functions के बारे में पढ़ाई करी थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आखिरकार कौन सी संस्था है, काम क्या करती है और उसका इम्पैक्ट क्या है इंडिया के banking system के ऊपर। अब आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि इंडिया का banking system आखिरकार चलता किस प्रकार है, हमारे देश में banking system शुरू से अंत तक चलता कैसे है, what are the different type of banks in India और उनको आरबीआई रेगुलेट कैसे करता है, साथ-साथ कोऑपरेटिव बैंक्स क्या होते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज क्या होती है, इनके बारे में हम समझेंगे। NDTL, net demand time liability, ये क्या होता है, इसके बारे में हम समझेंगे। सबसे पहली चीज, एक बैंक होता क्या है। मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था, बैंक्स वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो संस्थाएं होती हैं जो फाइनेंस के साथ डील करती हैं। डिपॉजिटर्स जिनके पास ज्यादा पैसा पड़ा है, उनसे पैसा लेकर, उनसे पैसा लेकर बैंक जिनको लोन की जरूरत है, जिनको मनी चाहिए लोन के लिए, उनको पैसा प्रोवाइड करती है। तो ये आपका रोल है इंडिया के banking system का। अब banking system के अंदर, इंडिया के अंदर आपको देखने मिलता है कि बैंक्स को इस पूरे काम के लिए, जनता से डिपॉजिट में पैसा लोन डिपॉजिट पे लिया और लोन पे आगे दिया, इस पूरे काम के लिए कमीशन मिलता है। इंडिया में अलग-अलग टाइप के बैंक्स एग्जिस्ट करते हैं जो कि आरबीआई के मार्गदर्शन के तहत आते हैं। आरबीआई दो तरीके से बैंक्स को रेगुलेट करता है। एक तो है जो शेड्यूल्ड बैंक्स हैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स। अब इनका मतलब समझिए, शेड्यूल्ड बैंक्स क्या होते हैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं, इनके बारे में आपको मैं बताऊंगा। आरबीआई एक कानून के तहत बनाया गया है, RBI act, reserve bank of India act 1934। उसके सेकंड शेड्यूल में कुछ बैंक्स का नाम लिखा हुआ है, उसके सेकंड शेड्यूल में कुछ बैंक्स का नाम लिखा हुआ है। वो बैंक्स जो कि आरबीआई से जब भी उन बैंक्स में कोई क्राइसिस होगी तब मदद प्राप्त कर सकते हैं, और जो बैंक्स आरबीआई से मदद प्राप्त नहीं कर सकते उन्हें नॉन शेड्यूल्ड बैंक्स कहते हैं। ऑल्दो आरबीआई इनको भी कुछ एक्सट्रीम केसेस में, इमरजेंसी केसेस में, क्योंकि जनता का पैसा पड़ा है इन बैंकों में, मदद कर देती है, हेल्प कर देती है, बट नॉर्मली आपको देखने मिलेगा शेड्यूल्ड बैंक्स पे ही आरबीआई का बस चलता है, आरबीआई कंट्रोल करता है, आरबीआई प्रयास करता है कि शेड्यूल्ड बैंक्स को ज्यादा से ज्यादा रेगुलेट कर सके। अब शेड्यूल्ड बैंक्स के अंदर आपको एक चीज देखने मिलेगी कि कुछ बैंक पैसा कमाने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए काम करते हैं, वो कहते हैं, हम उन बैंकों को कहते हैं कमर्शियल बैंक्स। कुछ बैंक होते हैं जो सिर्फ कोऑपरेटिव पर्पस के लिए काम करते हैं, उन्हें हम कहते हैं कोऑपरेटिव बैंक। कोऑपरेटिव पर्पस मतलब अपने मेंबर्स की भलाई के लिए, अपने सदस्यों की भलाई के लिए। जितने भी मेंबर्स के द्वारा बैंक ओपन किया गया, मेंबर्स ही एक्चुअली ओनर है उस बैंक के। कमर्शियल बैंक को चाहिए प्रॉफिट, रोकड़ा, जितना प्रॉफिट मिले उतना अच्छा है।
अच्छा, कमर्शियल बैंक्स में आपके पब्लिक सेक्टर बैंक्स, सरकारी बैंक्स आते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, जिसमें आपको 11 नेशनलाइज्ड बैंक्स, इंडिया में 11 ऐसे बैंक जो कि पहले के टाइम पर प्राइवेट होते थे पर आज नेशनलाइज्ड हो गए हैं, नेशनलाइजेशन हो गया उनका। जैसे कि आपका पंजाब नेशनल बैंक, जैसे कि आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, ये नेशनलाइज्ड बैंक है। इनके अलावा आपको एक एसबीआई देखने मिलता है, State Bank of India. State Bank of India अपने आप में पूरा एक ग्रुप होता था जिसमें State Bank of Patiala, State Bank of Mysore, अलग-अलग स्टेट बैंक्स होते थे। आज एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बन गया है, ठीक है ना। ये प्राइवेट पब्लिक सेक्टर बैंक्स की कैटेगरी है। और ऐसे ही प्राइवेट बैंक्स भी होते हैं। अब प्राइवेट बैंक्स इंडियन होंगे या फॉरेन होंगे। इंडियन प्राइवेट बैंक्स भी हैं जैसे कि आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, और प्राइवेट फॉरेन बैंक्स भी हैं जैसे कि Citi Bank, Standard Chartered etcetera. इस तरीके से इंडिया की कमर्शियल banking एक्टिविटी चलती है। पर कभी आपने ये सोचा है कि इसकी शुरुआत कब से हुई है, शुरुआत कहां से हुई है? इंडिया में banking की शुरुआत 1770 से, 1770 से आपको देखने मिलेगी। पहला इंडिया का बैंक कौन सा था? ये थोड़ा ट्रिवियल जीके हो गया जो कि एसएससी जैसे एग्जामों में या स्टेट पीसीएस जैसे एग्जामों में पूछा जाता है, बट नंदलेस हमें याद रखना है, क्या पता UPSC प्रीलिम्स में मल्टी स्टेटमेंट क्वेश्चन में से एक स्टेटमेंट में पूछ ला, पूछ लिया जाए कि इंडिया का पहला बैंक कौन सा था। 1770 के अंदर बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। मैंने क्या बोला, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में अगर पूछे जाएं तो आपको नॉलेज होना ज्यादा बेटर है। बैंक ऑफ हिंदुस्तान पहले बैंक के तौर पे इंडिया में ओपन किया गया था ताकि हम ज्यादा से ज्यादा इंडिया के अंदर ब्रिटिशर्स के banking सेक्टर में इन्फ्लुएंस को बढ़ते हुए देख सकें। अंग्रेजों ने ही शुरू किया था और इंडियंस के लिए नहीं किया था। आपको ये मत, ये नहीं लगना चाहिए कि हमारे से बहुत प्यार था अंग्रेजों को, हमारी भलाई के लिए बैंक ओपन किए उन्होंने, ऐसा कुछ नहीं है। जितने भी ब्रिटिश मर्चेंट इंडिया आते थे, व्यापारी इंडिया आते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के बिहाफ पे, उनको चाहिए होता था कि कहीं पैसा जमा कराएं और ब्रिटेन ले जाने में, वापस यूके ले जाने में मदद हो सके। इसीलिए आजादी से पहले ही banking सेक्टर इंडिया में बना था। आजादी से पहले, प्री इंडिपेंडेंस पीरियड से पहले, 1947 से पहले ज्यादातर प्राइवेट बैंक ही होते थे इंडिया के अंदर जो कि banking सेक्टर के अंदर काम करते थे। तो मतलब banking system इंडिया के अंदर आजादी से पहले भी, प्री इंडिपेंडेंस फेज में भी था, ठीक है ना, जिसको मैं कहता हूं प्री इंडिपेंडेंस फेज, प्री 1947, जिसमें सबसे पहला बैंक इंडिया में जो ओपन हुआ था that was Bank of Hindustan. मुझे पता है थोड़ी फैक्चुअल चीज है, बट ये आपको याद रखनी है, Bank of Hindustan is the correct answer. Now अब आप कहोगे सर मुझे लगता था कि एसबीआई इंडिया का सबसे पहला बैंक था, ऐसा नहीं है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तो बहुत लेट वजूद में आया है। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कोई एक बैंक नहीं था, बल्कि तीन अलग अलग बैंक्स को जोड़कर पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बनाया था, फिर उसके बाद तीन बैंकों को जोड़कर जो इंपीरियल बैंक बनाया गया उसी का नाम बदलकर स्टेट बैंक रखा गया। जो मैं बताना चाह रहा हूं बात वो इस प्रकार है कि चलो जरा टाइम कैप्सूल में बैठ के अठारह सौ छह में, 1806 में इंडिया में एक बैंक खुला कैलकटा के अंदर, बैंक ऑफ कैलकटा उसका नाम था। और बैंक ऑफ कैलकटा पहला हिस्सा बना हमारी इस तीन हिस्सों की पजल के अंदर 1806 के अंदर, लगभग 200 साल पहले। फिर बंबई के अंदर एक बैंक खुलता है 1840 के अंदर। और आपको अगर थोड़ा हिस्ट्री इतिहास का पता है तो इंडिया के तीन बड़े हिस्से थे जिन पर अंग्रेजों का कब्जा था, जिनको वो अपने प्रेसिडेंसी टाउन कहते थे। एक था बंगाल, एक था मद्रास और एक था बॉम्बे। ये तीनों मेजर प्रोविंसेस थे या प्रांत थे जिनको ब्रिटिशर्स क्या कहते थे, प्रेसिडेंसी टाउन्स कहते थे। अब इन प्रेसिडेंसी, प्रेसिडेंसी टाउन्स के अंदर बैंक खुलेंगे तो उनको क्या कहेंगे, प्रेसिडेंसी बैंक्स कहेंगे ऑब्वियसली, जिसमें bank of Calcutta, bank of Bombay, next जो था वो बॉम्बे में खुला और तीन साल बाद ही 1843 के अंदर मद्रास के अंदर बैंक खुला, बैंक ऑफ मद्रास। अब ये तीनों बैंक काम करते रहे इंडिविजुअली अपने अपने क्षेत्र में अलग तरीके से। ये बैंक्स खुद अपनी पावर रखते थे, खुद अपने पावर फंक्शंस को रेगुलेट करते थे। पर 1921 में जाकर, ये तो 1806 में बना, 1840 में बना, 1843 में बना, पर 1943 के अंदर एक बड़ा चेंज हुआ। 1921 के अंदर पार्डन में एक बड़ा चेंज हुआ। 1921 के अंदर क्या हुआ, इन तीनों बैंकों को एक साथ जोड़ दिया गया। कैलकटा, बॉम्बे और मद्रास के तीनों बैंक एक साथ जुड़ गए और बना imperial bank of India. Imperial bank of India SBI का पुराना वर्जन मान लो। इंपीरियल बैंक क्योंकि अंग्रेजों के अधिकार के तहत था इसलिए इसको इंपीरियल बैंक कहा जाता था। अंग्रेज इंपीरियल पावर थे ना, एक उपनिवेशिक शक्ति थे हमारे ऊपर, वो साम्राज्यवादी शक्ति थे, तो इसलिए इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहा गया 1921 के अंदर। अब इसी इंपीरियल बैंक को 1955 में आजादी मिलने के बाद इंडिया के अंदर इसका नेशनलाइजेशन किया गया, सरकारी बनाया गया, प्राइवेट से प्राइवेट स्टेक होल्डर खत्म, सरकार ने पैसा ले लिया, पैसा देकर इस बैंक का ओनरशिप ले लिया और बना इंडिया में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और इस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंडिया में जन्म हुआ। State bank of India government bank है, बट वो आरबीआई से काफी अलग है। RBI is a regulatory body, State Bank of India is the largest public sector bank, सबसे बड़ा सरकारी बैंक है इंडिया का। दोनों में फर्क है।
आरबीआई ध्यान रखती है, रेगुलेट करती है कि banking system में कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, और उस banking system का ही हिस्सा कौन सा है? उस banking system का ही हिस्सा आपका एसबीआई है। तो ये बात याद रखनी है। इसके अलावा थोड़ा और अगर इतिहास को खगोलोगे, सबसे पहले टाइमलाइन में हम 1770 में पहुंचे थे, बैंक ऑफ हिंदुस्तान बना था, जितनी जल्दी बना उतनी जल्दी बंद भी हुआ। बहुत सारे लॉसेज इसको सफर करने पड़ रहे थे, इस वजह से इसको जल्दी से जल्दी बंद करना पड़ा, ठीक है ना। उसके बाद आपको देखने मिलेगा जनरल बैंक ऑफ इंडिया 1786 में बनाया था। बैंक ऑफ हिंदुस्तान आपका ये 1770 में बना था। बैंक ऑफ हिंदुस्तान 1786 के अंदर जनरल बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। जितनी जल्दी ये भी बना उतनी जल्दी आपका ये क्लोज हुआ, जनरल बैंक ऑफ इंडिया। ये आप नोट डाउन कर सकते हैं, जनरल बैंक ऑफ इंडिया 1786 में बना था। अच्छा, इसके आगे क्या हुआ? इसके आगे इंडिया में कई सारी कंपनीज खुली जिन्होंने banking एक्टिविटीज को शुरू किया, और ये सब प्राइवेट थे, ये सब प्राइवेट तौर पे काम कर रहे थे और ब्रिटिश ओन्ड थे, ब्रिटिशर्स के द्वारा इनका मालिकाना हक रखा गया था। पर इंडिया में ऐसा कौन सा बैंक आया जो पहली बार इंडियन ओन्ड था? तो वो 1865 के अंदर इलाहाबाद के अंदर बनाया गया Allahabad bank, first Indian owned bank. पहला बैंक इलाहाबाद में बना, Allahabad bank. We are proud of this bank, it was the first Indian owned bank. Ownership किसकी थी? इंडिया की ओनरशिप थी। 1865 के अंदर इंडिया के द्वारा इंडिया में एक बैंक खुला, इंडियंस के द्वारा। बहुत बड़ी बात है क्योंकि उस टाइम पे अंग्रेजों का बोलबाला था और भारतीय आगे बढ़कर ऐसा इनिशिएटिव लेते हैं। अच्छा, ऐसा सेकंड बैंक जो इंडियन ओन्ड हो, इंडियन ऑपरेटेड हो, इंडियन मैनेज्ड हो, वो था पंजाब नेशनल बैंक। 1895 में लाहौर में खुला। लाहौर बहुत ऐतिहासिक शहर, आज तो चलो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में चला गया, यहाँ पे खुला था। इसमें लाला लाजपत राय और कई सारे लोगों की मेहनत शामिल थी, जिसका नाम था पंजाब नेशनल बैंक। आज इसका हेडक्वार्टर चेंज हो चुका है, पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक। कितना ऐतिहासिक, कितना हिस्टोरिकल बैंक है, आप सोचिए कितनी पुरानी लेगेसी है इस बैंक की। तीसरा बैंक जो था वो बना बैंक ऑफ इंडिया मुंबई के अंदर। अगर इतिहास आपने पढ़ा है, इतिहास में आपने पढ़ा होगा सूरत स्प्लिट हुआ, हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि इंडिया के अंदर अंग्रेज जो थे, ब्रिटिशर्स जो थे, वो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स लाने वाले थे। ये उसी समय के आसपास का समय है जब बंगाल का डिवीजन हुआ था, दो हिस्सों में बांट दिया बंगाल को, और बंगाल को जब दो हिस्सों में बांट दिया, एक साइड पे हिंदू मेजोरिटी थी और एक साइड पे मुस्लिम मेजोरिटी थी। उस टाइम पे हमें लगा कि अब इंडिया की यूनिटी को बढ़ावा देना है तो आत्मनिर्भर बनना है, हमें अपने इंडियन बैंक्स को बढ़ावा देना है, इंडियन स्कूल्स को बढ़ावा देना है, इंडियन नेशनल एजुकेशन को बढ़ावा देना है। इसलिए 1906 में मुंबई के अंदर, 1906 के अंदर मुंबई के अंदर हमने शुरू किया बैंक ऑफ इंडिया, ताकि इंडिया के अंदर इंडियन पद्धति को, banking पद्धति को ऑफ इंडिया में, इंडिया के banking कल्चर को बढ़ावा दिया जा सके, इसलिए इंडियन बैंक बना। क्यों? क्योंकि इस टाइम पे कई सारे बैंक्स ओपन हुए स्वदेशी मूवमेंट के तहत। हम नहीं चाहते थे विदेशी बैंकों को यूज करें, हम उन्हें बॉयकॉट करना चाहते थे। उनको बॉयकॉट करेंगे तो कोई ऑल्टरनेटिव भी तो चाहिए, इसीलिए इंडिया के अंदर जॉइंट स्टॉक बैंक्स, ऐसे बैंक्स जिसमें ओनरशिप कॉमन म्यूचुअल ओनरशिप हो, हम शेयर ओन करें, ऐसे कमर्शियल बैंक इंडियंस के द्वारा ओपन किए गए। ये बात याद रखिएगा। और इसके आगे आपको पिछले लेक्चर में जो मैंने आरबीआई की कहानी सुनाई थी वो तो याद होगी। 1926 में हिल्टन यंग कमीशन बना था, 1935, 34, 35 के अंदर आरबीआई का एक्ट आया, 1937 तक आरबीआई का हेडक्वार्टर कैलकाटा में था, उसको मुंबई लेकर आए। 1949 में एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, क्योंकि वो 1934-35 से 1934-35 से उन्नीस सौ उनचास तक एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की तरह चल रहा था, प्राइवेट से उसका नेशनलाइजेशन हुआ। आरबीआई को बैंक्स के ऊपर रेगुलेशन पावर देने के लिए banking कंपनीज एक्ट बनाया, जिसको आज बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के नाम से आप जानते हैं। ये लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में कहीं भी पूछा जा सकता है। 1949 के अंदर बैंकिंग रेगुलेशन आया, जिसने आरबीआई को बैंक्स के ऊपर रेगुलेट करने की पावर दी थी, और आरबीआई बन गया इंडिया का रेगुलेटरी सेंट्रल बैंक, जैसे बाकी देशों में, जैसे अमेरिका में फेडरल रिजर्व है। फिर हमें मिल गई आजादी 1947 में, और फिर शुरू हुआ इंडिया का पोस्ट इंडिपेंडेंस फेज। आजादी के बाद हमने दो चीजों पे फोकस किया कि इंडिया के अंदर बैंक अकाउंट्स ओपन कर सके लोग, करंट अकाउंट, सेविंग्स अकाउंट, पर ये इतना तेजी से बढ़ नहीं पा रहा था। क्यों? क्योंकि बैंक्स ज्यादातर प्राइवेट ओरिजिन के होते थे और उन्हें क्या फर्क पड़ता है कि कोई गरीब इंसान को फायदा मिले या ना मिले। तो इसीलिए प्राइवेट ओरिजिन के बैंक्स जनता के अकाउंट ज्यादा खोल नहीं पा रहे थे, गरीब जनता ज्यादातर पहुंच नहीं पा रही थी। उसके बाद पोस्ट इंडिपेंडेंस फेज में इंदिरा गांधी जी के टाइम पर हमें यह ख्याल आया कि एक काम करते हैं, गरीबी हटाओ का नारा तो दे रहे हैं, गरीबी सिर्फ सरकार हटा सकती है, सरकारी संस्थाएं हटा सकती हैं, तो इन प्राइवेट बैंकों को रातों रात अब गवर्नमेंट बैंक बना देते हैं। इसलिए 1969 के अंदर गरीबी को कम करने के लिए, देश में बेरोजगारी कम करने के लिए, लोगों को लोन मिल सके, इसके लिए हमने बैंकों का नेशनलाइजेशन करना शुरू किया। इनिशियली 14 बैंक्स 1969 में नेशनलाइज करे गए थे इंदिरा गांधी जी के द्वारा। शुरुआत में कितने बैंक्स नेशनलाइज करे गए थे? 14। 6 और नेशनलाइज करे गए 1980s के अंदर, 1980 के अंदर। तो पहले 14 बैंक, फिर 6 बैंक, ऐसे इंडिया में प्राइवेट से सरकारी बना दिए गए। और क्यों किया गया, ये मेंस में सवाल बन सकता है। पहला रीजन था कि ये जनता तक, मासेस तक नहीं पहुंच पा रहे थे। दूसरा रीजन था ये गांव के इलाकों तक, ग्रामीण इलाकों तक, रूरल एरियाज तक नहीं पहुंच पा रहे थे। तीसरी प्रॉब्लम थी कि आप इंडिया के अंदर कई सारे बैंक्स ओपन तो कर रहे थे, पर उनके पास उतना कैपिटल, उतना पूंजी नहीं था, उतना पैसा नहीं था कि वो आगे लोगों को लोन में दे सकें। तो मतलब it was a failed experiment कि बैंक्स को आपने खोल तो दिया है पर उनका काम एफिशिएंटली चल ही नहीं पा रहा था। तो सरकार ने कहा डोंट वरी, हम गांव-गांव तक बैंकों को पहुंचाएंगे और कमर्शियल एक्टिविटीज के लिए कमर्शियल बैंक्स इंडिया में ओपन करेंगे।
14 बैंक पहले 1969 में नेशनलाइज हुए और 6 बैंक 1980 में नेशनलाइज हुए। बट इससे भी हमें एक चीज़ ये समझ आ गई कि इंडिया में नेशनलाइजेशन करने के बावजूद कई सारे बैंक बिल्कुल गांव तक नहीं पहुंच पा रहे थे, और अगर पहुंच रहे थे तो लोगों के अंदर हिचक थी, लोगों के अंदर डर था कि वो जाकर कैसे banking एक्टिविटी करेंगे, क्योंकि उनको उसका कोई अनुभव था नहीं। आज भी लोग बैंकों में जाते हैं तो इतना लंबा फॉर्म पढ़ के ही उन्हें पहले हार्ट अटैक आ जाता है कि इतना बड़ा फॉर्म भरेंगे तो कैसे भरेंगे। तो इसलिए लोगों का एक डिस्कनेक्ट था, एक कमी थी, और ख़ास तौर पर गांव के इलाकों में डिस्कनेक्ट होता। तो हमने कहा गांव की ज़रूरतें समझते हुए हम रूरल लेवल पर रीजनल रूरल बैंक बनाते हैं, हर गांव की ज़रूरत को समझते हुए। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम एक यूपी का जो बैंक है उसकी ब्रांच खोल दें बिहार के अंदर, दोनों का कल्चर अलग है, दोनों की संस्कृति अलग है, दोनों की banking एक्टिविटीज का टाइप अलग है। तो हमने कहा स्टेट लेवल पर गांव के अंदर जाने वाले बैंक्स बनाएंगे जो गांव के अंदर जा जा के काम करेंगे, जिसका नाम होगा रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। हमने आरआरबी जब इंडिया में स्टैब्लिश करे तब आरआरबी में सबसे पहला इंडिया में स्टैब्लिश हुआ था तो प्रथम बैंक स्टैब्लिश हुआ था। रीजनल रूरल बैंक इंडिया में सबसे पहला प्रथम बैंक था। प्रथम बैंक ने इंडिया के अंदर सबसे पहले लोगों को रीजनल banking गांव के इलाकों में प्रोवाइड करना शुरू किया मुरादाबाद से। फिर हम बाकायदा कानून लेकर आए रीजनल रूरल बैंक एक्ट के नाम से, और देश के अंदर banking एक्टिविटीज गांव के अंदर भी चल पड़ी। आज भी कई सारे गांवों में बैंक हैं, ग्रामीण बैंक होते हैं जिनको आप रीजनल रूरल बैंक कहते हो, और कई सारे बैंकों को तो रिसेंटली अगर आप करंट अफेयर्स फॉलो कर रहे हैं तो अमेंड भी किया गया है, उनको जोड़ा भी गया है, रीजनल रूरल बैंकों को आपस में एक दूसरे के साथ मर्ज कर दिया गया। जैसे यूपी के अंदर ही कई सारे बैंक्स थे, उनको आपस में एक दूसरे के साथ मर्ज कर दिया, आपस में एक दूसरे के साथ जोड़ दिया। तो रीजनल रूरल बैंक्स का काम क्या है? रीजनल रूरल बैंक्स का काम है गांव तक पहुंच के गांव की जरूरतें समझकर गांव में banking एक्टिविटीज प्रोवाइड करना। 1975 2 अक्टूबर से पहला बैंक इंडिया में खुला था, वही मैं प्रथम बैंक आपको बता रहा हूं। अच्छा, ये बैंक खुल तो रहा है, इसका मालिक कौन है, पैसा कौन लगा रहा है, किसके पैसे के बेसिस पर ये बन रहा है? रीजनल रूरल बैंक बनाए जाते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री का पैसा लगाकर, जहां पर मोदी जी मतलब सेंटर गवर्नमेंट हमारी 50% पैसा अपनी पॉकेट से देती है सेंटर गवर्नमेंट, ठीक है ना, कि आप बैंक ओपन कर लीजिए, चाहे किसी भी स्टेट में खुल रहा हो, बिहार में, यूपी में, हरियाणा में, राजस्थान में, तमिलनाडु में, 50% पैसा सेंटर गवर्नमेंट देगी। अच्छा, अगर एक रीजनल रूरल बैंक खोलना है तब आपको यह देखने मिलेगा कि जिस बैंक के द्वारा स्पॉन्सर किया जा रहा है, देखो आप अगर इंडिया में एक गांव के इलाके में जाकर बैंक खोलना चाहते हो तो जो banking एक्टिविटी पहले से कर रहे हैं उनका तजुर्बा लेना ज्यादा बेहतर है, जैसे कि एसबीआई हो गया, जैसे कि पीएनबी हो गया, है ना, जैसे कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया हो गया, इलाहाबाद बैंक हो गया।
इनके पास पहले से banking का तजुर्बा है, तो आप इनको बोल सकते हो कि देखो गांव-गांव जाकर एक अलग ब्रांड नेम, एक नए brand name regional rural bank के तहत आप अपनी ब्रांचेस खोलो, आप एक बैंक ओपन करो जिसमें आपको 35% पैसा लगाना होगा। लेट से इंडिया में हम एक बैंक ओपन कर रहे हैं रीजनल रूरल बैंक, तो उसके अंदर 35% पैसा, 35% पैसा कौन लगाएगा? 35% पैसा लगाया जाएगा किसी स्पॉन्सर बैंक के द्वारा। जैसे यूपी का बड़ा फेमस बैंक है गोरखपुर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, उसको State Bank of India sponsor करता है। हरियाणा के अंदर बड़ा फेमस है हरियाणा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, उसको PNB Punjab National Bank sponsor करता है। आप समझ रहे हो मेरी बात? तो ऐसे सरकारी बैंक ही स्पॉन्सर करेंगे। एक और एग्जांपल देता हूं, मुरादाबाद में प्रथम बैंक खोला गया जिसका हेड ऑफिस मुरादाबाद यूपी के अंदर था, उसको स्पॉन्सर किया था सिंडिकेट बैंक ने। सिंडिकेट बैंक भी एक तरीके का एक सरकारी बैंक था जिसने स्पॉन्सर किया प्रथम बैंक मुरादाबाद के अंदर। मतलब 35% पैसा स्पॉन्सर को देना होता है, banking एक्टिविटी सारा स्पॉन्सर बैंक देता है। चलो उसके अलावा 15% पैसा वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। मतलब अगर एक हम रीजनल रूरल बैंक आज खोलना चाहते हैं तो मोदी जी 50% पैसा लगाएंगे, बैंक जो है उस जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट बैंक है वो 35% एंड स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा 15% पैसा लगाया जाएगा, तभी ओपन कर सकते हो जी। ये बात याद रख लीजिएगा। ऑलराइट, मूविंग अहेड। तो अब मुद्दे की बात बस हमें यही समझनी है कि हमें इंडिया के अंदर banking एक्टिविटीज को बढ़ावा देने के लिए काफी रिफॉर्म्स करने पड़े थे आजादी के बाद। पर इंडिया में दिक्कत ये हो रही थी कि डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए कई सारे डेवलपमेंटल इंस्टीट्यूशंस की कमी महसूस हुई, जैसे कमी महसूस हो रही थी। जैसे गांव के अंदर जा जा के लोगों को लोन देना है, एग्रीकल्चर पर्पस के लिए लोगों को लोन देना है, क्योंकि नॉर्मली क्या था, इंडिया 1947 के बाद एक पुअर इकोनॉमी अंग्रेजों से हमने ग्रहण करी थी, धारण करी थी। We got a very poor economy from the Britishers. 250 साल उन्होंने लूटा हमें, हमारी सोने की चिड़िया हमें कहते थे और हमें लूट के ले गए अंग्रेज। तो इसी वजह से आपको देखने मिलता है कि इंडिया के अंदर अब काफी सारे सुधार, काफी सारे चेंजेस हमें क्रिएट करने थे। तो हमने कहा कि हम इंडिया में स्पेशल डेवलपमेंटल functions को पूरा करने के लिए डेवलपमेंटल फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस बनाएंगे, जिसमें एक बड़ा पॉपुलर डेवलपमेंटल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. और नाबार्ड की शुरुआत हुई 1982 के अंदर। शुरुआत में ये आरबीआई के अंदर होता था, बट धीरे धीरे इसको आरबीआई के चंगुल से निकालकर अब इंडियन गवर्नमेंट ने खरीद लिया। अच्छा, कभी मन में ये सवाल या शंका पैदा हो कि नाबार्ड क्या गवर्नमेंट ओन्ड है? जी हाँ, अब गवर्नमेंट ओन्ड है। पहले आरबीआई जैसे एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन के तहत, एक स्वतंत्र संस्था के तहत आती थी, अब ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के कंट्रोल में आती है। मतलब सरकार ने आरबीआई से इसे कुछ पैसा देकर खरीद लिया है। ये बात आपको याद रखनी है। नाबार्ड शिवारमन कमेटी की सिफारिशों के बेसिस पे बनाई गई थी। इसका कानून आया 1981 के अंदर, काम इसने शुरू किया था 1982 में। और क्वेश्चन बन सकता है कौन सी कमिटी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर बनाई गई थी, शिवारमन कमिटी। ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से संभावित बन सकता है। नाबार्ड शुरू, शुरुआत में आरबीआई के अंडर थी। एक्चुअली क्या है, आरबीआई के अंदर एग्रीकल्चर क्रेडिट डिपार्टमेंट होता था और rural planning and credit cell होता था, उनको जोड़ दिया। उनको जोड़कर आरबीआई ने बनाया नाबार्ड को, उन दोनों को रिप्लेस कर दिया और उनकी जगह अब नाबार्ड ने काम शुरू किया। अब भारत सरकार आरबीआई से इसको ले चुकी है, थर्टी थाउजेंड करोड़ के कैपिटल को इसमें डाला है, इन्फ्यूज किया है, थर्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस के कैपिटल को इसमें डाला है। कैपिटल डालने का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने इतना पैसा दिया है कि जाओ करो अपनी एक्टिविटीज, इस पैसे का इस्तेमाल करो और करो अपना बिजनेस। इनफैक्ट कई सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे कि आपका वर्ल्ड बैंक, उस तक से ये मदद लेता है और इंडिया के अंदर banking एक्टिविटीज को बढ़ावा देता है। क्या इकलौता नाबार्ड ही बनाया गया था आरबीआई के under as a developmental institution? नहीं, एक और संस्था थी जिसका नाम था एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक। इसको भी आरबीआई के अंडर ही बनाया गया था। आपने कभी होम लोन लिया है या किसी का सुना है वो होम लोन ले रहे हैं? जैसे एचडीएफसी से कोई होम लोन ले रहा है, तो अब ऐसी कंपनी जब आपको होम लोन दे रही है, आपके साथ छल कपट झूठ ना हो, आपके साथ झूठ ना आ, कहा जाए, रेगुलेट किया जाए हाउसिंग लोन मार्केट को, तो उसके लिए नेशनल हाउसिंग बैंक बनाया गया। इंडिया में कई सारी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड कंपनीज हैं जो लोगों को लोन देती है घर खरीदने के लिए, ठीक है ना। अब 1987 में हमने नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट बनाया, जिसका काम 1988 से शुरू हुआ, अगले साल से। शुरुआत में 1987 में इसको बनाया गया था, काम इसका अगले ही साल से 1988 से शुरू हुआ। अब ये इंडियन गवर्नमेंट के तहत आता है। अब इंडियन गवर्नमेंट ने इसको खरीद लिया है पैसा देकर, और इंडियन गवर्नमेंट ही इसे रेगुलेट करता है। दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। काम क्या है, हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज जो है, जो कंपनी आपको लोन देती है घर खरीदने के लिए, उनके ऊपर रेगुलेटरी बॉडी कोई होनी चाहिए। अब रेगुलेटरी बॉडी क्या होती है? इकोनॉमी के हर सेक्टर में कोई ना कोई रेगुलेटरी बॉडी देखने मिलेगी। जैसे जो कंपनियां इंश्योरेंस बेचती हैं, जो इंश्योरेंस एजेंट हैं, आपको कोई नकली और गलत और झूठा इंश्योरेंस ना बेच दें, उसके लिए आईआरडीएआई है, insurance regulatory development authority of India. Stock market पे आप शेयर खरीदते बेचते हो, आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो, उसके लिए सेबी है, securities exchange board of India. आप पेंशन, बुढ़ापे में पेंशन प्राप्त करना चाहते हो तो उसके लिए पेंशन प्रोडक्ट खरीदते हो तो उसके लिए pension fund regulatory development authority है। इसी तरीके से नाबार्ड और नेशनल हाउसिंग बैंक भी रेगुलेटरी बॉडीज के तौर पर काम करते हैं। रेगुलेटरी बॉडीज मतलब जिनका काम है सुपरवाइज करना, जिनका काम है ध्यान रखना, जिनका काम है हर इकोनॉमिक एक्टिविटी को रेगुलेट करना कि कहीं कोई फ्रॉड, कहीं कोई करप्शन, कहीं कोई इलीगल एक्टिविटी तो नहीं हो रही है। प्लीज रिमेंबर दैट। ये काम होता है बेसिकली इन ऑर्गेनाइजेशंस का। तो इंडिया के अंदर हमने नाबार्ड और एनएचबी जैसे इंस्टीट्यूशन को बनाया। हम 1990 में सिडबी भी लेकर आए, small industries development bank of India, जो पहले आईडीबीआई बैंक के साथ ही था, बट अब अलग से एक, एक अलग से इंस्टीट्यूशन बनाया गया, स्मॉल स्मॉल IDBI, industrial development bank of India इसका नाम था, small industrial development bank of India, छोटे इंडस्ट्रीज के विकास के लिए बैंक ऑफ इंडिया। अब आज के टाइम में सरकार की मुद्रा योजना चलती है, micro units development and refinance agency. क्या बोला मैंने? Micro unit development and refinance agency. सरकार की आज के टाइम में ये योजना चलती है ना, सिडबी के द्वारा इसको रेगुलेट किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। देश भर में इस स्कीम को स्प्रेड किया जाता है ताकि जो छोटे बिजनेस हैं, जो स्मॉल इंडस्ट्रीज हैं, छोटे बिजनेस हैं, उनको पैसा मिल सके लोन के लिए, उनको पैसा मिल सके अपने बिजनेस को चलाने के लिए। इन छोटे बिजनेसेस को आप माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज भी कहते हो। क्या कहते हो? माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। और ये शुरू इसलिए हुए हैं टू फंड द अनफंडेड, ऐसी संस्थाओं को क्रेडिट प्रोवाइड करना जिसको छोटे संख्या में क्रेडिट देते हैं ना, पैसा देते हैं, लोन देते हैं, तो उसे कहा जाता है माइक्रो क्रेडिट। तो ये माइक्रो क्रेडिट का काम प्रोवाइड करते हैं लोग, छो-, लोगों को, छोटे बिजनेसेस को छोटे अमाउंट में लोन देते हैं। गांधी जी का कहना था कि इंडिया के अंदर small businesses, cottage industries, cottage industries मतलब छोटे-छोटे बिजनेसेस, कुटीर उद्योग जिसको हिंदी में कहते हैं, ये हमारा फ्यूचर है। देखो तुम बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां, इंडस्ट्रियां खोल लोगे, वो मशीन ले आएंगे और मशीन से इंडस्ट्रियल में, इंडस्ट्रियल लेवल पे काम करवाएंगे, लोगों को नौकरियां मिल नहीं पाएंगी, हर इंसान की जेब तक पैसा पहुंच नहीं पाएगा। बट जब आप छोटे-छोटे एमएसएमईज को बढ़ावा दोगे, हर इंसान तक पैसा पहुंच पाएगा, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस इसका बेनिफिट ले पाएंगे, छोटे उद्योग आगे बढ़ेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे इंडिया के बाहर और पैसा कमा के हमारे देश की ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करेंगे। आ रही है बात समझ में? इसलिए small industries development bank of India MSMEs को इतना फोकस करता है। एमएसएमई मतलब माइक्रो, मतलब सबसे छोटी, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। अब जब एमएसएमई की बात उठी है, आपको पता है एमएसएमई की डेफिनेशन चेंज हो गई है। इंडिया में अगर आप किसी इंडस्ट्री को माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज कहते हो तो उसकी डेफिनेशन में बदलाव आ गया है। कब से आया है? 2020 के बाद से आया। और ये लास्ट ईयर के प्रीलिम्स एग्जाम में सवाल पूछा था। आप लोगों ने लास्ट ईयर का प्रीलिम्स 2023 का प्रीलिम्स इवैल्यूएट किया है, आपको देखने मिलेगा एमएसएमई की डेफिनेशन पर ही सवाल आ गया। तो ये जो मैं सेशंस करा रहा हूं आपको किस लिए करा रहा हूं कि आपको इकोनॉमिक्स में इतना कॉम्पिटेंट बना दूं, इतना ज्यादा एक्सपर्ट बना दूं कि आप आने वाले टाइम पे क्वेश्चंस को आंसर कर सको। तो देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया है, मैं हम, हमेशा हमारी जो P2I बैच की क्लास होती है, फाउंडेशन बैच की क्लास होती है, इस टॉपिक को कवर करता था। Out of 15-16 question which were asked, मेरी जो मैंने पढ़ाया है उनमें से 9.5 सवाल आए थे, ठीक है ना। अगले साल भी 10 के करीब एक्सपेक्ट हम कर रहे हैं, आ जाएंगे। मतलब basically I didn't teach what UPSC asked, but I teach, I taught those things which UPSC normally asked, इसलिए लोगों का वो सही हो जाता है, ठीक है ना। अब देखो एमएसएमई की डेफिनेशन देखो क्या होता है। आप अगर एक एमएसएमई खोलना चाहते हो तो दो चीजें देखनी जरूरी है, एक तो आपने कितना इन्वेस्ट किया हुआ है और आपका टर्नओवर कितना है। माइक्रो फर्म्स के लिए अलग होता है, मीडियम फर्म्स के लिए अलग होता है, ठीक है ना। और उसके अलावा स्मॉल फर्म्स के लिए अलग होता है। सबसे छोटा यूनिट है माइक्रो, उससे बड़ा है मीडियम और सबसे बड़ा है स्मॉल। ऐसे आपको देखने होता है। तो पहला आपका क्राइटेरिया होता है इन्वेस्टमेंट, कि आपने जो फैक्ट्री खोली है वहां पे प्लांट और मशीन में, मतलब प्लांट इक्विपमेंट में, मतलब फैक्ट्री में कितना पैसा अपनी जेब से लगाया है। How much money have you spent for building the plant and machinery. और टर्नओवर का मतलब क्या होता है? टर्नओवर कितने का सामान बेच लेते हो। जैसे मान लो मेरी एक परचून की दुकान है, मैं महीने का पचास लाख का सामान बेच देता हूं, उन पचास लाख के सामान की कॉस्ट पड़ती है मुझे बत्तीस लाख रुपए, थर्टी टू लाख रुपीस। तो एक्चुअली में मेरा प्रॉफिट एटीन लाख है, मतलब एमआरपी जिनकी पचास लाख थी उतने का मैंने सामान बेच दिया। उस सामान की कोई कॉस्ट भी तो होगी, थर्टी टू लाख कॉस्ट थी तो एटीन लाख मेरा प्रॉफिट हुआ। अब प्रॉफिट और टर्नओवर अलग होता है। प्रॉफिट में आपको अट्ठारह लाख प्रॉफिट दिखा, बट टर्नओवर है पचास लाख का, कितने रुपए का सामान तुमने बेचा है, तुम्हारे पास इनकमिंग कितनी हुई है मनी की, कितना पैसा आया है, ये देखा जाता है। इसलिए टर्नओवर जैसा टर्म, एक शब्द इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब देखो जरा ध्यान से भाई, इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर का क्राइटेरिया देखा जाता है। सबसे पहले मैं बताऊंगा इन्वेस्टमेंट के क्राइटेरिया के हिस्से, फिर से देख लेते हैं। इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट जो है आपका और टर्नओवर जो है आपका, ये दो डेफिनेशन यूज की जाती है एमएसएमई इंडस्ट्री को डिफाइन करने के लिए। इन्वेस्टमेंट्स में प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट में कितना इन्वेस्टमेंट डाला जा रहा है। अगर आपकी माइक्रो इंडस्ट्री है तो it does not exceed one crore, आपका इन्वेस्टमेंट जो प्लांट और मशीनरी के अंदर किया गया है एक करोड़ से ज्यादा ना हो। स्मॉल इंडस्ट्री कहलाने के लिए एक से दस करोड़ के बीच में हो, वन टू टेन करोड़ के बीच में हो। और मीडियम एंटरप्राइज कहलाने के लिए टेन टू फिफ्टी करोड़ के बीच में हो, दस से पचास करोड़ के बीच में हो। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मतलब आप एक खोल रहे हो, फैक्ट्री खोल रहे हो, उसमें कितना पैसा लगा रहे हो, चाहे लोन लेकर चाहे कहीं से भी, कितना पैसा फैक्ट्री में लगा रहे हो। टर्नओवर का मतलब कि कितना तुमने सेल किया है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया, पचास लाख का आपने सामान बेचा, सामान की कीमत बत्तीस लाख थी तो अट्ठारह लाख का एक्चुअली प्रॉफिट हुआ है आपको, बट टोटल कितने का सामान बेचा वो आपका टर्नओवर है। If turnover does not exceed five crore, let's say four crore का टर्नओवर है तो माइक्रो इंडस्ट्री कहा जाएगा। If turnover exceeds five crore but is not more than fifty crore, पांच से पचास करोड़ के बीच में मान लीजिए फोर्टी थ्री करोड़ है तो वो स्मॉल इंडस्ट्री कही जाएगी। एंड अगर टर्नओवर हमारा मान लेते हैं एक सौ बारह करोड़ है तो वो आपका मीडियम एंटरप्राइज कहा जाएगा। इतने का सामान आपने साल में बेच दिया, एक सौ बारह करोड़ का सामान आपने साल में बेचा है, इतना आपका टर्नओवर है, तो आपको मीडियम एंटरप्राइज कहते हैं। ये जानकारी आपका एक जुलाई दो हज़ार बीस के बाद से, दो हज़ार बीस के बाद से इंडिया के अंदर आपको देखने मिलेगी। ये क्राइटेरिया था। पहले का क्राइटेरिया आपके लिए एग्जाम स्पेसिफिक अब नहीं बचा है। There is no point of studying the old criteria, ठीक है ना। अगर आपको एग्जाम क्लियर करना है तो फोकस प्रिपरेशन करनी पड़ती है and you have to focus on the important aspects, right, got it. इसलिए पहले का क्राइटेरिया था उससे फर्क नहीं पड़ता। नए क्राइटेरिया को याद कर लो, एमएसएमई इंडिया में किस प्रकार काम करती है ये आपको याद रहेगा, ठीक है। बैंक्स और क्या करते हैं, बैंक्स का आपने प्राइमरी फंक्शन देखा कि ये करंट अकाउंट और सेविंग्स अकाउंट ओपन करते हैं। अब ये क्या होता है, बैंक के अंदर अलग अलग टाइप के अकाउंट्स होते हैं। सबसे पहली बात तो आपको एक बैलेंस शीट नाम का टर्म समझाना है। बैलेंस शीट का मतलब है कि आपके पास, कहते हैं ना, ये शब्द थोड़ा कठिन लग सकता है, थोड़ा बुरा लग सकता है, बट हैसियत क्या है, औकात क्या है। अगर किसी की पूछते हो कि भाई तेरी औकात क्या है, तो आप पूछ रहे हो कि तुम्हारे पास कितने की संपत्ति है, कितने का एसेट है और कितने की लायबिलिटी है, मतलब कितने की उधारी है। How much asset do you possess and how much liability do you have. ये बैलेंस शीट नाम के एक अकाउंटिंग रिकॉर्ड के अंदर, एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट के अंदर दिखाया जाता है। जैसे विजय माल्या जी के पास हो सकता है 400 करोड़ की प्रॉपर्टी हो और 300 करोड़ का लोन हो, तो उनकी हैसियत असलियत में 100 करोड़ की हो गई, 400 माइनस 300, क्योंकि इतना उनके पास एक्चुअली का एसेट है अपने उधार चुका देने के बाद। ठीक है, नेटवर्थ भी जिसे हम कहते हैं, नेटवर्थ कहते हैं इस टर्म को, लिख लो यहाँ कहीं पे नेटवर्थ, कि आपके पास कितने की प्रॉपर्टी है माइनस कितना उधार चल रहा है आपके ऊपर। अब बैलेंस शीट हम बनाते हैं, जैसे मैं अपनी बैलेंस शीट बनाऊं, जैसे मेरे पास एक कार है, वो मेरा एक एसेट है, मेरे पास मेरी मोबाइल, मेरा मोबाइल फोन है, वो मेरा एक एसेट है, मेरे पास मेरा लैंड है, जमीन है, वो मेरा एसेट है। मेरे पास अगर बैंक में कुछ पैसा डिपॉजिट में पड़ा है, मान लीजिए 5 लाख रुपए डिपॉजिट में पड़ा है, तो वो भी मेरा एसेट है, वो भी मेरी संपत्ति है, वो भी मेरा अधिकार है, वो भी मेरी प्रॉपर्टी है, इसलिए उसको एसेट में लिखा जाता है। एसेट मतलब पूंजीगत संपत्ति, जो आपकी संपत्ति है आपके पास, जो आपके पास एसेट है, प्रॉपर्टी है, जो आपको बेनिफिट प्रोवाइड करेगा। ठीक है, समझ आया? अब मुद्दे की बात यह है कि अगर हम इंडिया में एसेट्स देखते हैं, ये सारे मेन एसेट्स होते हैं, लैंड, मशीन वगैरह वगैरह। लायबिलिटी कौन से टाइप की होती है? जो लोन चल रहा है आपके ऊपर, जो उधारी है आपके ऊपर। मान लो 10 लाख रुपए का लोन लिया हुआ है मैंने और मेरे ऊपर उधारी बनी हुई है, तो वो मेरे लिए लायबिलिटी होगी। ये था मेरे मतलब एज एन इंडिविजुअल, एक व्यक्ति के हिसाब से। क्या आप जानते हैं बैंकों के लिए ये बिल्कुल उल्टा, बिल्कुल बदल जाता है। एक बैंक के लिए एसेट क्या होता है? आप जा रहे हो बैंक में पैसा जमा करा रहे हो कि ये लो पीएनबी, मेरा पैसा संभाल के रखो, मैं जब वापस लेने आऊंगा तो दे देना, और मुझे जितने दिन मैं पैसा रखूंगा उतने दिन का इंटरेस्ट दे देना। पंजाब नेशनल बैंक ने कहा ठीक है सर, लाइए पैसा दीजिए और हम इसे रख लेंगे। इनके लिए हमारे डिपॉजिट्स लायबिलिटी है, हमारे लिए डिपॉजिट्स एसेट होते हैं। जो पैसा बैंकों में जमा करा रहे हैं वो एसेट होते हैं। बैंकों के लिए जो बैंकों में पैसा जमा कराया जा रहा है वो एक लायबिलिटी है। डिपॉजिट्स एक तरीके की लायबिलिटी होती है। और इसके अलावा लोन बैंकों के लिए एक तरीके के एसेट हैं। आई रिपीट, डिपॉजिट एक तरीके की लायबिलिटी है बैंक के लिए और लोन एक तरीके के लिए एसेट है बैंकों के पास। क्यों? क्योंकि आप जाते हो बैंकों में पैसा डालते हो, बोलते हो बैंक को कि आप मेरा पैसा जमा कर लो, मैं वापस लेने आऊंगा, मुझे वापस कर देना और मुझे हर महीने कुछ कुछ इंटरेस्ट, कुछ कुछ ब्याज देते रहना। तो बेसिकली बैंक अपनी जेब से निकाल के आप डिपॉजिटर को पैसा दे रहा है और बैंक वही पैसा आगे लोन में घुमाता है। अब बैंक कमा कहाँ से रहा है? जिसको लोन दिया है उससे कमा रहा है, उससे मान लीजिए नौ परसेंट इंटरेस्ट कमा रहा है, आपको पाँच परसेंट इंटरेस्ट दे रहा है। जो बीच का चार परसेंट है वो बैंक का कमीशन है, बैंक का स्प्रेड है। बैंक जो पैसा कमा रहा है, अपनी सैलरी दे रहा है स्टाफ की, अपने इंटरनेट का खर्चा, लाइटिंग का खर्चा, ये सब आपको देखने मिलता है। तो बैंकों के लिए कहानी थोड़ी बदल जाती है। एसेट उनके लोन होते हैं और लायबिलिटी उनके डिपॉजिट होते हैं। एसेट क्यों है लोन? बैंक को पैसे कमाने का मौका मिल रहा है ना, इंटरेस्ट कमाने का मौका। जो हम किस्त भरते हैं बैंक के पास जाता है तो बैंक की इनकम है, इसलिए बैंक के लिए वो एसेट है। और डिपॉजिट लायबिलिटी इसलिए क्योंकि जनता कभी भी आ सकती है अपना पैसा वापस मांगने के लिए। अच्छा, अब इसमें भी मैंने आपको बता दिया लोन्स को लायबिलिटी कहते हैं। लायबिलिटी भी ये दो तरीके की टाइप, दो टाइप की है, दो तरीके की है लायबिलिटी या इन डिपॉजिट्स को भी आप दो तरीके से देख सकते हो। एक होता है बेटा शॉर्ट टर्म नेचर का और एक होता है लॉन्ग टर्म नेचर का। शॉर्ट टर्म नेचर का दो पार्ट में बटा हुआ है, एक है सेविंग्स अकाउंट और एक है करंट अकाउंट। अच्छा, करंट अकाउंट आप में से कुछ लोगों ने खुलवाया है, जरूरी नहीं है सब लोग खुलवाएंगे। सेविंग्स अकाउंट हम सबका होता है, जिसमें सैलरी आती है, जिसमें आप पैसा जोड़ते हो ना, उसे आप सेविंग्स अकाउंट कहते हो। सेविंग्स अकाउंट के अंदर आपको देखने मिलता है, आप हर साल कुछ ना कुछ पैसा जोड़ रहे हो और उसे निकालते हो जब जरूरत पड़ती है। It is for regular saving purposes. Hindi में इसे बचत खाता कहते हैं। और शॉर्ट टर्म में इसलिए कह रहा हूं कि जब मन किया आपने पैसा निकाल लिया, जब मन किया आपने पैसा डाल दिया। पर बिजनेसमैन जो कि रेगुलर बिजनेस कर रहे हैं, जिनको दिन में कितनी ही बार पैसा निकालना और डालना पड़ता होगा, उन लोगों को कौन सा अकाउंट खोलना पड़ता है? वो खोलना पड़ता है कौन सा, कौन सा, कौन सा? भूलो मत, current account, current account which is another short term account. ठीक है भाई, करंट अकाउंट एक और शॉर्ट टर्म अकाउंट का एग्जांपल है। जब आप करंट अकाउंट की बात करते हैं तब आपको देखने मिलेगा बिजनेसमैन इस अकाउंट को ओपन कराते हैं जिनका regular incoming and outgoing of money होता है। आगे चलें लॉन्ग टर्म नेचर में। अब आपके दादा दादी नाना नानी बूढ़े हो गए, थोड़ा बहुत जिंदगी में उनके पास पैसा इकट्ठा हुआ है बीस पच्चीस लाख रुपए, वो अपने बुढ़ापे को सिक्योर करना चाहते हैं, वो चाहते हैं हर महीने उनके अकाउंट में कुछ पैसा आता रहे विद इंटरेस्ट। तो वो क्या कर सकते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट करा सकते हैं जिस पे हर महीने ब्याज मिलता है, हर तीन महीने, हर छह महीने, हर साल का ब्याज ले सकते हो। इसे कहते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट, एफडी करा देना। ये टर्म तुमने सुना ही होगा। इसमें कुछ टाइम पीरियड के लिए आपका डिपॉजिट फिक्स हो जाता है, जिसे आप तोड़वा नहीं सकते, जिसे आप वापस नहीं ले सकते। वो पूरा होने के बाद आपको इंटरेस्ट मिलेगा। हो सकता है हर महीने रेगुलर इंटरेस्ट मिले, हो सकता है आपको हर तीन महीने में, हर छह महीने में, हर साल में रेगुलर इंटरेस्ट मिले। ठीक है ना, इसे एफडी कहते हैं। एफडी और आरडी में फर्क यह है कि एफडी में आप एक साथ पैसा डालते हो, जैसे बीस लाख रुपए एक साथ डाल दिया, अगले महीने से आपको उस पर इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा। अब ये आरडी किस मुर्गी का नाम है? आरडी, आरडी है रिकरिंग डिपॉजिट। अगर एक अंग्रेजी का शब्द आप डिक्शनरी में खोल के देते हो, रिकरिंग का मतलब क्या है? If you look into the dictionary and find what is the meaning of recurring, recurring का मतलब है बार बार ऑकर होने वाला, जो बार बार आता है।
जो बार बार होता है वो है रिकरिंग। अब देखो तुम्हारी नई नई जॉब लगी है, ठीक है ना, पहले तो बधाई ले लो मेरे से। उसमें तुम चाहते हो कि तुम पचास हजार की नौकरी लगी है तुम्हारी, हर महीने कुछ पैसा जोड़ो ताकि बुढ़ापे में तुम्हारे पास अच्छा खासा पैसा इकट्ठा हो जाए। तुमने कहा हर महीने तुम पचास हजार की सैलरी में से दस हजार जोड़ोगे और जैसे ही तुम्हारी एज सिक्सटी हो जाए तो मैं वो पैसा मिल जाए, करोड़ों में मिलेगा इंटरेस्ट लगकर, कंपाउंड इंटरेस्ट लगकर। तो जब तुम हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा किश्तों में जोड़ रहे हो, जोड़ रहे हो, ईएमआई लोन देने पे होती है, यहाँ पे पैसा जोड़ रहे हो, तो इसे रिकरिंग डिपॉजिट कहते हैं। ये दूसरे तरीके का लॉन्ग टर्म डिपॉजिट है। तो बेटा शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म का दोनों का डिपॉजिट अवेलेबल है। शॉर्ट टर्म वाले डिपॉजिट को नेट डिमांड लायबिलिटी कहते हैं। लायबिलिटी क्यों? क्योंकि आपको मैंने बताया था कि जो आपके डिपॉजिट है बैंकों में वो लायबिलिटी है। डिमांड लायबिलिटी की मतलब जब मानोगे आपको पैसा वापस मिल जाएगा। आप मांग रहे हो बैंक मेरा पैसा वापस दे, चेक लगा रहे हो, चेक आपका बैंक ऑनर कर देगा। एटीएम से कार्ड डाल के निकाल रहे हो पैसा, या यूपीआई फोन पे भीम के माध्यम से आप किसी को गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, यूपीआई कर रहे हो, तो आपने जब मांगा पैसा बैंक ने आपको दे दिया। कोई बैंक ने यस नो चू चपाड़ करी नहीं किया ना। Bank gave your money outrightly to you without even bickering with you. Outrightly it gave your money. Well, it's your money, you are getting it back. You have the right to take it back. You have the right, when you demand the money, you can get it. But in recurring deposit, in FD ऐसा नहीं होता। आपने कुछ साल के लिए फिक्स करा लिया है तो उतने साल के लिए फिक्स रहेगा, और पहले अगर पैसा लेना चाहते हो वापस, आपका पैसा कटेगा। आपने जो मान लो बीस लाख रुपए जमा कराए, आप वापस लेना चाहते हो कि मेरे को जरूरत है, उन्नीस लाख वापस देंगे, एक लाख का पेनल्टी लगा देंगे। क्यों किया तुमने ये सब? बैंक का टाइम बर्बाद किया। बैंक तो चार्ज करेगा ना पेनल्टी। कुछ केसेस में पेनल्टी बूढ़े लोगों के लिए, जैसे एजेड लोगों के लिए नहीं होती है, नॉर्मली पेनल्टी होती है। तो ये कोई बच्चा आके ये मत कहना कि सर हमारे दादा दादी ने तो तुड़वाया था, उनको तो कोई पेनल्टी नहीं देनी पड़ी। कुछ केसेस में होती है, कुछ केसेस में अरे नहीं होती। इसीलिए फिक्स डिपॉजिट और रिकरिंग डिपॉजिट जैसे दो अलग-अलग टर्म हमें देखने मिलते हैं जो कि टाइम से जुड़े हुए हैं। इनको कहा जाता है जी टाइम लायबिलिटी। क्या कहा जाता है? They are called the time liability, my dear students. Net demand and time liability is the term which is used to denote both of them. क्या? Net demand, net demand and time liability. This is the terminology जो कि इन दोनों को डिनोट करता है। इसके अंदर सेविंग्स, इसके अंदर करंट, इसके अंदर एफडी, इसके अंदर आरडी सब आ जाते हैं। Demand liability, savings current, time liability, FD, RD. और नेट का मतलब है कितना पैसा तुमने डाला है और कितना पैसा निकाल लिया, उसका डिफरेंस।
तो बैंकों के पास हमारा जो पैसा डिपॉजिटेड है वो एनडीटीएल कहा जाता है, और बैंक जो है हमारे एनडीटीएल का net demand and time liability का क्या सारा पैसा लोन में डालते हैं? मतलब मान लीजिए हम सब लोग मिलकर एक महीने में 100 करोड़ जमा करा रहे हैं बैंक के अंदर, 100 करोड़ रुपीस हमने डिपॉजिट करे हैं, हमने जमा कराए हैं बैंक के अंदर। तो क्या सारा पैसा बैंक लोन पे घुमा सकता है? नहीं। हम जैसे ये मैं आपको हमारा फोटो दिखा रहा हूँ and this is a bank, हम सबने मिलके 100 करोड़ रुपए डाले एनडीटीएल के। अब बैंक जो है उसमें से कुछ पैसा बैंक को एसएलआर के लिए रखना होगा और कुछ पैसा सीआरआर के लिए रखना होगा, और उसके बाद जो बचा वो पैसा हम जैसे बाकी लोगों को जिनको लोन की ज़रूरत है, जिनको पैसा चाहिए, उनको लोन में देने के लिए बैंक रख सकता है। ये कैसे होता है, एसएलआर सीआरआर क्या होता है, ये हम कल के लेक्चर में मॉनेटरी पॉलिसी 1 के लेक्चर में डील करने जा रहे हैं। तो कल दोपहर 2:30 बजे आप सबका इंतजार रहेगा StudyIQ IAS पे। आप ज़रूर जुड़िएगा StudyIQ IAS पे। आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं मेरे टेलीग्राम वसु कटारा StudyIQ, नीचे आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा, नीचे बॉटम पे चल रहा है ना ले, ले, वसु कटारा StudyIQ। एक और चीज़, UPSC की तैयारी कर रहे हो, प्रॉपर तैयारी करो हमारे साथ मिलकर। जब भी किसी कोर्स में एडमिशन लो, Vasu live admission discount code use करो। तो हमारे इस टॉपिक को आई थिंक सबने समझा होगा। Let's meet tomorrow. Thank you. जय हिंद, जय भारत, गुड लक।